जम्बूद्वीपे भरतखंडे आर्यावर्ते भारतवर्षे। जम्बू टॉक्स देखने वाले हमारे सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ निधीश गोयल, करता हूं आप सभी का यथोचित अभिवादन। मुर्गे और काफिर की तासीर एक जैसी है, दोनों को कटना है। और ये बात हम लोग बहुत ज्यादा तरीके से शायद नहीं कह सकते हो, because हम लोग तो क्या है भाई, हम तो बहुत छोटे लोग हैं, ज्यादा पढ़े लिखे भी नहीं है, ज्यादा अध्ययन भी नहीं किया है, इतने इंटेलेक्चुअल भी नहीं है। लेकिन गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर, इनको तो आप मानते हैं ना, मान सकते हैं ना। बाबा साहब अंबेडकर, इनको तो आप मान सकते हैं ना। सोचिएगा, बाबा साहब अंबेडकर ने थॉट्स ऑन पाकिस्तान में क्या क्या कुछ नहीं लिखा है। अगर आपको पढ़ना है तो किताब मंगाइए, अमेज़न पे अवेलेबल होगी थॉट्स ऑन पाकिस्तान, आपको पता लग जाएगा कि बाबा साहब अंबेडकर के इस्लाम पर विचार क्या थे। ये वही बाबा साहब अंबेडकर हैं जिन्हें हम संविधान का निर्माता कहते हैं। बाबा साहब अंबेडकर ने सोच के देखिएगा कि क्यों आखिर बौद्ध धर्म को अपनाया और इस्लाम में प्रवेश नहीं गए, किस कारण से बाबा साहब अंबेडकर जो भारत के प्रथम कानून मंत्री थे, उन्हें उन्नीस सौ इक्यावन में भी हराया गया और उन्नीस सौ चौवन में भी हराया गया। जो बाबा साहब अंबेडकर के बारे में कहा जाता है हिंदू कोड बिल जो है उनका नहीं माना गया, इसके कारण से उन्होंने त्यागपत्र दे दिया। केवल बात इतनी सी नहीं थी, बल्कि बात इससे भी ज्यादा थी, क्योंकि बाबा साहब अंबेडकर का बहुत क्लियर मानना था कि अगर धर्म के आधार पर भारत का विभाजन हुआ है तो ये सेंट परसेंट होना चाहिए, पूरे तरीके से होना चाहिए, और अगर पूरे तरीके से नहीं होता है तो आप उस आधार को ही गलत करते हैं, और इस आधार को गलत करने का फैसले का जो परिणाम है वो आगे आने वाले सालों में आपको उठाना पड़ेगा। और हम पिछले पचहत्तर वर्षों से उठा रहे हैं, लगातार उठा रहे हैं। हम उन्हें तो मान सकते हैं ना। गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर ने भी ये बात कही थी कि आ, इस्लाम और क्रिश्चियनिटी ये दो ऐसे रिलीजन या मजहब हैं जिनके साथ में अगर आपको रहना है तो आप एक ही तरीके से रह सकते हैं, उनको अपना करके, because basically they are waiting for कयामत। और कयामत का मतलब होता है कि दुनिया में कोई भी काफिर और मूर्ति पूजक नहीं होना चाहिए, because उनका तो बेस ही यही था जो अरब से निकला था कि काफिर और मूर्ति पूजक जो हैं उनका विद्रोह किया जाए, और विद्रोह किया किया जाए, उनका विरोध किया जाए। और इसका मतलब केवल एक ही है, क्योंकि उन्होंने अपने हीरोज बनाए हैं। और हीरो कौन बनाए हैं? हीरोज वो हैं जो सर तन से जुदा की बात करते हैं। सोचिएगा, जो कड़ी निंदा करने वाले हैं, कन्हैयालाल जी की हत्या होती है, मर्डर होता है, लेकिन उस मर्डर के बाद में सर तन से जुदा के इस नारे की कड़ी निंदा करने वाले तो कुछ लोग मिल जाते हैं, लेकिन इस नारे को इस्लाम से हटा देना चाहिए, ये बात कहने वाले आपको कितने मुस्लिम लोग मिलते हैं? अगर नहीं मिलते तो समझिएगा कि उम्मा, जिहाद, काफिर, इस बारे में वो लोग केवल इतना ही कहेंगे कि नहीं भाई, इसकी जो व्याख्या आप लोग कर रहे हैं वो ऐसी नहीं है, वो वैसी है। पाकिस्तान का एग्जाम्पल हम देखते हैं, बांग्लादेश का एग्जाम्पल हम देखते हैं, सीरिया के एग्जाम्पल्स हम देखते हैं, इजराइल के बारे में हम बात करते हैं, लेकिन आज भी हमें अपने अब्दुल से बड़ा प्यार है क्योंकि वो हमारी गाड़ी में लगा पंक्चर बहुत अच्छे से ठीक करता है। हमारा जो एसी है उसको लगाने के लिए आता है, पैसे कम लेता है, काम बढ़िया करके जाता है, लेकिन आपके घर का काम वो कब कर जाएगा ये आपको पता नहीं चलेगा, क्योंकि हम लोग तथाकथित सेकुलरवाद में लगातार जी रहे हैं। उनका एजेंडा बहुत क्लियर है, पाकिस्तानी हदीसों के जरिए भारत के लिए गज़वाए हिंद करना, भारत का गज़वाए हिंद करना, भारत का इस्लामीकरण करना, और इसके लिए वो लगातार काम कर रहे हैं। उन्हें काम करवाया जा रहा है उनके बचपन से मदरसों में घुट्टी पिला पिला करके। ये जो ऐसे हिला हिला करके सिर जो काम किया जाता है उसमें कुछ और इसके अलावा नहीं है। सोचिएगा, ये इल्म हमारे पास में नहीं है, उनके पास में उनकी किताब है, एक किताब है। भारत के पास में, हिंदुओं के पास में, सनातनियों के पास में क्या कोई किताब नहीं है? क्या आपके पास रामायण नहीं है? क्या हमारे पास महाभारत नहीं है? लेकिन हमारी महाभारत को तो ये कह के हटा दिया गया मैकाले वालों ने कि भाई महका मगर महाभारत पढ़ेंगे या महाभारत लिखेंगे या महाभारत को घर में रखेंगे तो फिर लड़ाई होगी, लड़ाई होगी तो फिर आप सुंदर जीवन कैसे जिएंगे, मधुर जीवन कैसे जिएंगे? थोड़ा है थोड़े की जरूरत है, जिंदगी यहाँ फिर भी कितनी खूबसूरत है, ऐसे गाने आप कैसे गाएंगे? और सुन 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 मेरे मुन्ने सुन, प्यार की गंगा बहे, प्यार की गंगा बहे, देश में एका रहे। ऐसे में सारे के सारे वो बॉलीवुड कलाकार यहाँ पर कहां से आएंगे? उस महाभारत के इतिहास को आपके घरों से मिटा दिया गया। कहां है वो बॉलीवुड की डरपोक गैंग जिसे हिंदुस्तान में रहने से डर लगता है? Udaipur में कन्हैया लाल के गले को रेत जाने के बाद में क्या उस बॉलीवुड गैंग को डर नहीं लगा? उनके साथ में खड़े हैं वो सारे के सारे लोग जिनके लिए इस्लाम पर बोलना तो गलत है। वो एक मजहब के लिए गलत बात होती है, चाहे आप फैक्ट्स पर कितनी भी बात करें, लेकिन हिंदुत्व पर बोलना या उसका अपमान करना उनके लिए धर्म का अपमान नहीं है, क्योंकि हिंदुत्व तो बेसिकली धर्म ही नहीं है, और जब वो धर्म ही नहीं है तो उस पर अपमान करना धर्म का अपमान नहीं हो सकता। आप कोई व्यक्ति किसी राजनीतिक पार्टी का या कोई और, वो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता करे ना करे ये अलग बात है, लेकिन काली माता की बात करना, चाहे वो महुआ मोइत्रा हो या फिर उसको उस मूवी को, उस डॉक्यूमेंट्री को बनाने वाली लीना, ये बात करें तो ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है। ये सारे के सारे लोग वो हैं जो खड़े हुए हैं। सोचिएगा, अजमेर की दरगाह पर आज से काम नहीं हो रहा है, इससे पहले भी, यानी कि आजादी की शुरुआत में भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित नेहरू ने, उन्होंने भी, पंडित कहना तो खैर उनके लिए बड़ा गलत हो जाता है क्योंकि आज उस पंडित की जो है वो मखौल बहुत तरीके से उड़ाया जा रहा है। तो आजादी के बाद में जो प्रथम प्रधानमंत्री बने चचा नेहरू, उन्होंने एक बार जब घटना हुई थी तब ये कहा था कि मुझे आंकड़े बराबर के चाहिए, क्योंकि उस समय मरे जो थे वो ज्यादा हिंदू थे और मारने वाले कौन थे ये भी आपको मालूम है। जब घटना हुई थी सिंधी व्यापारियों के साथ में, ऑन the time उनका कहा था नहीं मुझे बराबर का आंकड़ा चाहिए जेल में जाने वालों का, जेल में अगर मुसलमान ज्यादा जाते हैं तो हिंदू भी उतने ही जाने चाहिए। यही बात मुलायम सिंह यादव ने भी यूपी में अपने पूरे शासन में लगातार की, जब उन्होंने उत्तर प्रदेश को उल्टा प्रदेश बना दिया, जिसे अब योगी जी पलट करके सीधा प्रदेश बनाते जा रहे हैं। और अब Rajasthan में भी यही काम हो रहा है। इसलिए हम कह सकते हैं कि सामाजिक विद्वेष से घिरी हुई ये हिंदू विरोध की सरकार के अलावा इसे और आप क्या कह सकते हैं और कैसे कह सकते हैं। हम ये बात जानते हैं अच्छे तरीके से कि अगर किसी के साथ में ऐसा कुछ होता है तो उसके घर में किस तरीके का माहौल होता है, कैसा मातम, कैसा माहौल उसके घर में पसरा हुआ होता है। लेकिन ऐसे में उसके मन में एक ही चीज होती है, जैसा हमारे घर में किसी के साथ में हुआ ना, वैसा जिन्होंने किया है उनके साथ में भी आप कर दीजिए। कितने दिन हो गए हैं, किसी ने ऐसा कुछ किया, क्या फास्ट ट्रैक अदालतें इस तरीके की बैठाई गई? क्या आपको वाकई में लगता है कि ऐसे लोगों के साथ में कार्रवाई की जाएगी? इसके लिए इनकी जड़ में तो जाना पड़ेगा, और जब जड़ में जाएंगे तो आपको पता लगेगा कि सर तन से जुदा जैसे नारे लगाने वाले ये इनके हीरोज बनाए गए हैं, ये इनके आइडियल्स हैं। जब आइडियल्स ही ऐसे होंगे तो इस तरीके का काम लगातार होते रहेंगे। सोचना हमको है कि हमारे आदर्श कौन है। क्या हमारे आदर्शों की कहानियां हम लोगों को मालूम है? क्या हमें मालूम है कि हमारे भगवान परशुराम कौन थे, उन्होंने कितनी कितनी बार की थी? या फिर हमें केवल वही कहानियां मालूम है जो बी आर चोपड़ा ने महाभारत में बताई है और रामानंद सागर ने रामायण में बताई है? उसके अलावा टीवी और वेब सीरीज और फिल्मों की दुनिया के अलावा हम और चीजों को पढ़ना नहीं चाहते, क्योंकि हमारे पास में समय नहीं है। और समय जब हमें वीकेंड्स में मिलता है तो उस समय को हम किसी न किसी थीम पार्क में जाकर के एंजॉय करके आते हैं। द पॉइंट इज लाइक कि हमारे घर से 5-6 किलोमीटर दूरी पर बैठे वो सारे के सारे लोग इसी ताक में हैं और लिटमस टेस्ट लगातार आपके साथ में करते आ रहे हैं। उनका एजेंडा क्लियर है, हमारा एजेंडा क्या है ये हमें मालूम ही नहीं है, हमें पढ़ाया भी नहीं गया, हमें बताया भी नहीं गया, बिकॉज शायद आज तक भी हम एक यूरोपीय अमेरिकी कॉलोनियल माइंडसेट में आज भी जिंदगी में जी रहे हैं और कब तक जीते रहेंगे ये मुझे एक्चुअली समझ में नहीं आ रहा है। लेकिन अगर आपको समझ में आ रहा है तो समझ जाइए, आपके घर से केवल 5 किलोमीटर दूरी पर वो सभी लोग मौजूद हैं। कदम बढ़ाते हुए आएंगे ना तो सोचिएगा, 5 किलोमीटर की दूरी को अगर बढ़ाते हुए आए आधा घंटा लगेगा आ या फिर पौन घंटा या 1 घंटा आप तक आने में। आप कहाँ जाएंगे, आप कहाँ तक बचेंगे, कैसे बचेंगे? क्या क्षात्र तेज, क्या ब्रह्म तेज जिसकी बात हम लगातार करते हैं वो कितना हमारे अंदर रह गया है? तो जितना हमारे अंदर नहीं रह गया है तो उसको अपने अंदर लाने के लिए कौन सी कोशिशें हम लोग रोज लगातार कर रहे हैं? या फिर हम समधी और समधन के गानों में व्यस्त हैं, या फिर हम रोमांटिक मूवीज में प्री वेडिंग शूट कराने में व्यस्त हैं, या फिर जिसमें हमारी व्यस्तता होनी चाहिए उसमें एक्चुअली हम अस्त व्यस्त हैं। ये अस्तता व्यस्तता हमारे धर्म के लिए भारी ना पड़ जाए। पिछले 200 वर्षों में जितना नुकसान हमने सहा है वो शायद महाभारत के युद्ध में भी हमने नहीं सहा होगा। पिछले 2 वर्षों में न केवल हमारी क्रॉप को खत्म कर दिया गया, जो हमारी फसलें हमारी धरती से उगती थी उसको खत्म कर दिया गया, हमारी किताबों को खत्म कर दिया गया, हमारी संस्कृति हमारी परंपराओं का विनाश करने पर लगातार तुला गया। कभी आंवले को, कभी तुलसी को, कभी बरगद को, कभी पीपल को पूजने वालों को एक दकियानूसी सोच कह के बताया गया। यानी कि हर तरीके से जहां जहां से आप पर अटैक किया जा सकता है, because they know.
कि अगर दुनिया में कोई एक संस्कृति अच्छे तरीके से आगे ग्रो कर सकती है, that is the Hindu संस्कृति, सनातन संस्कृति, और इसका जिस तरीके से विनाश किया जाए हम करेंगे, और ये हमारा हक है। बात यह है कि हम अपना अधिकार, अपना हक समझना चाहते हैं या नहीं समझना चाहते हैं, या फिर जैसे वो लोग हमें रहना चाहते हैं, हमसे हमें रहना ना चाहते हैं, हम बस वैसे ही उन्हीं के इशारों पर चलने के लिए मजबूर हो रहे हैं। हम कुछ हैं या नहीं है, या फिर हम एक हस्ती के तौर पे आगे बढ़ना चाहते हैं या नहीं बढ़ना, बढ़ना चाहते, ये हमें सोचना होगा। क्योंकि हम आगे आने वाली जनरेशंस को अच्छा पर्यावरण ही दें, केवल इतना जरूरी नहीं है उनकी जिंदगियां बनी रहें, बची रहें और लंबी हो, स्वस्थ हो, प्रेम पूर्वक हो, ये भी हमारे लिए जरूरी है। इसलिए पढ़ना पड़ेगा अपनी किताबों को, दूसरों की किताबों को कोसने से काम नहीं चलेगा। अपनी किताबों में जो लिखा है जरा उसको समझ करके देखिए, उसको अपना के देखिए। उसके बाद में चाहे अजमेर हो या Udaipur हो या जोधपुर हो या कोई भी और घटना, इन घटनाओं का जवाब पुलिस प्रशासन तो देगा ही देगा, सत्ता तो देगी ही देगी, देगी या नहीं देगी उसको भी छोड़िए, लेकिन कुछ तो आप और हम भी कर ही लेंगे, दे ही लेंगे। आज के कार्यक्रम में इतना ही। अगर आपको लगता है कि राष्ट्र धर्म के लिए हम कुछ अच्छा काम कर रहे हैं तो अपने नैतिक सहयोग के साथ में ही हमें नियमित रूप से मानसिक आर्थिक सहयोग भी अवश्य प्रदान करें। आज के कार्यक्रम में इतना ही। नमस्ते, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।